सभी सात्यों को राम राम नमश्कार उम्मीद करतों आप सभी बहुती बढ़िया होंगे इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CRPF ट्रेट्समेन की भरती के बारे में और इस वीडियो में मैं आप सभी को काफी महत्मूर जानकरी देने वालों हो अगर आपने CRPF ट्रेट्स नुकसान होने वाला है तो वीडियो को अब लास तक ध्यान से देखें वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शियर करके चैनल को सब्स्क्राइब करने हैं और वेल आईगन पर प्रेस करने हैं तक कि future में आने वाली हर एक जानकारी आप तक सभी से पहले पह हो जाते हैं क्योंकि अभी बहुत फास तरीके से कंपलीट होने वाली है तो इसलिए आपको पल-पल की इन्फॉर्मेशन की जरुवत पड़ेगी अब आगे बढ़ते हैं और आगे आप सभी को जानकरी देते हैं तो देखें यहां पर दो चीजें हैं एक तो आपका रजल्डेट फिजीकल कब होगा साथी में कट आफ तो कट आफ के लिए मैं आप सभी को कुछ चीजे बता दू और फिजीकल के लिए आप सभी को चीजे बता दू इससे पहले आप सभी को याद दिलाना चाहूंगा मैं CRPF HCM वाली भरती के वारे करवाएंगे DMEV करवाएंगे और RMEV करवाएंगे यानि सब कुछ एक ही साथ कंप्लीट हो रहा है अब यहां पर आप को एक चीज बता दू कि इस बरती के लिए पहले कुल 55,819 कंडिडेट को क्वालिफाइ किया गया था 1315 पोस्ट के लिए फिर टोटल 14,000 प्लस कंडिड पोस्ट जो हैं आपकी इसमें से कुछ पोस्ट ऐसी रहेंगी जो कि खाली रहेंगी यानि कि आप हाला समझ सकते हैं कि कितनी बुरी हालत हो गई है और उसका सबसे बड़ा रीजन यह है कि सड़नली इन्होंने सारी चीज़ा करवा दी और फटा-फट से एक ही साथ यह सारी टेस्ट यहां पे रेप्रेस कर देगा स्किल्ट फो बाकी का यहां पर आपका PC होता है जबकि आपका क्रेड्स वाली भरती में PET यानि Siq y 내려م कि रनिंग भी յी आपकी हूती है जबकि head principle में कोई रंणिंग नहीं में फिर भी उसके बाद भी हालत है अगर हम बात करें आप एप्रोक्स कैलकुलेट करें तो 65,000 प्लस कैंडिडेट यानि 65,888 यानि कुछ कैंडिडेट वेटेंगे इतने कैंडिडेट को क्वालिफाई किया जाएगा नेक्स्ट स्टेज के लिए यानि फिजीकल डीवी बगेरा के लिए तो आप सभी समझे के 1,41,000 कैंडिडेट में से 1315 पोस्ट नहीं वरिज आ रही हैं तो यहाँ पे आपकी पोस्ट की संक्या 8,236 है तो आप सभी को एक चीज में क्लियर वर्ड में कहना चाहता हूं कि आप अपने दिमांक्सम में से एक चीज निकाल दीजिए वो है कट आफ य क्लियर कर देता हूं क्योंंकि इस बर्टी में सेम आपका HCM बाली भर्ती की तरह process होने वाला है आप सभी को पता है के देखो अग्ली stage में डीवी PST और आपका trade-test यह 4 चीजहाँ की यहाँ पर होने वाली हैं एक की stage में चारफ चीजहने यहाँ पर करवा रहे हैं तो इनके लिए 65,000 के लिए करवाना कोई बड़ा चेलेंज नहीं है यहाँ पर आपकी जो भरती होगी वह एक स्टेज में ही कंप्लीट हो जाएगी और अगली स्टेज में आप करवा दिया जाएगा और सबसे बड़ी बात जो इंटरेस्टिंग बात रहेगी वह यह रहेगी और जब यहाँ पर लगातार वच्चे फेल होंगे पहली चीत तो यहाँ पर बहुत सारे वच्चे ट्रेट टेस्ट में फेल होंगे बाकी का आप सभी को पता है चीएस बगरार में में लॉर्मली काफी वच्चे DRAY मिल सकती हो ऑर इससे बड़िया डोलडन अप़र्टिनव यह sä般 के नहीं हो सकती क्योंकि अगर आपने अभी भी CRPF HCM की भरती से कुछ नहीं सीखा तो सिर्फ और सिर्फ आप अपना नुकसान करेंगे इसके अलावा कुछ नहीं करेंगे क्योंकि आप सभी के पास golden opportunity है क्योंकि यह सारी चीज़ें बदलेंगी और आप देख लेना कम नंबर व बात करें तो यहां पर फिजिकल देख सकते हैं यहां पर ट्रेट की बात करें जैसे आपका ड्राइवर हो गया इसके अलावा मोटर मकैनिक वीकल एंदा यहां पर गार्डनर पेंटर कारपेंटर ब्रास बैंड एंदा पाइप बैंड कॉबलर टेलर इन सभी के लिए कर सारं के लिए form apply किया है तो 1.6 किलो मेंट के रहनें 10 मिनट में में मिलग कैंडिडेट को और 1.6 किलो मेंटर की रहनें फिमीमेल को बारह मिनट में पूरी करनी होगी साथी में मेंशन प्लंबर इलेक्रिशन की 1.6 किलो मिन्टर की रणिंग 9 मिनट में पूरी करनी है और मेंशन प्लंबर इलेक्रिशन की जो विकिंसीज है पायोनीर विंग में 8.4 मिन्टर की दौर 5 मिनट में पूरी करनी है यानि कि यहाँ पे देखो के बाद आपका PST नहीं है ट्रेड टेस्ट तो हो गई होगा ट्रेड टेस्ट के साथ साथ आपका फिजिकल भी होगा और फिजिकल में बहुत सारे बच्चे डिस्कॉलिफाय हो जाएंगे और रेजल्ट आने में आप ज़्यादा देरी नहीं है जै आप यह मानो कि दिसमर में इनका पूरा प्रोसेस लगवाग खतम हो जाएगा दिसमर दिसमर में हसीम वाली भरती को फिरी कर देंगे और जैसे इनका प्रोसेस प्री होने वाला होगा उससे 2, 4, 6, 10 दिन पहले आपका रजल्ट भी डिकलियर हो सकता है तो अगर आप फिजि आप यह समझेगा कि कम नम्मर पर भी इस वार आपको बर्दी मिल सकती है तो यह आप सभी के पास एक गोल्डन अपॉर्चनिटी है बारवार CRP वाले बच्चों को जो HCM की तैयारी कर रहे थे हों से हाथ जोड के बिंती करता रहा कि आप टैपिंग की तैयारी कर लो आज सिदी यह है कि 14,000,000 में से भी 1315 पोस्ट नहीं भरी जा रही है और मैं आपको बूर्डरों कि आपको यह ट्रेट्स में में भी देखने के लिए मिलेगा कि 8236 पदों में से भी आपको कुछ पद खाली रह जाएंगे क्योंकि यहां पर एक फिक्स संक्या है कि 8 गोना कैंड को ही फिजिकल के लिए सेकंड स्टेज के लिए क्वालिफाय करना सीवीटी में और इसमें से बच्चे तयारी करने ही रहें क्योंकि अब तक क्या रेजल्ट वगरा थोड़ा डिले हो रहा है तो सभी आराम से सोग हैं तो आप ऐसे समझो कि अगर आप जागे हुए हो तो आ पॉल्डन अपॉर्चिनटी मिल रही है आप यह मानों बच्चे एचसीम से चुग गए इसके अलावा सीए सफ एचसीम से भी चुग गए बहुत सारे मौक्य आए जहां पर बच्चों ने तैयारी नहीं की एमिल लगातार आपको बार बार आवेर करना हूं यह वीडियो के तैयारी करें बाकि जो भी समझदार बच्चे हैं चीजों को समझेंगे और तैयारी करेंगे तो भाई प्लीज आपको मैं अपने छोटे भाई बेन की तरह ट्रीट करता हूं तो प्लीज आप फिजीकल की तैयारी जरूर करो ताकि आपसे मौका ना निकले बाकी का फिर आप फिर ये मानिएगा उनके 10-15 दिन के अंदर वो फिजिकल स्टार्ट करवा देंगे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में फिलाल के लिए बहसे इतना इस तैंक्ट फूर वाचिंग जै हिंद जै वारत